Hello students, welcome to Mohit Bansal classes. देखिए बच्चों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि सुप्रीम कोर्ट का अभी अभी एक ऑर्डर आया है और सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के थ्रू सुप्रीम कोर्ट ने अब ये बोल दिया है कि जो electoral bonds हैं वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल हैं, असंवैधानिक हैं, संविधान के हिसाब से सही नहीं है। क्वेश्चन ये आता है कि सर ये आखिर electoral bonds क्या हैं और हमारे कोर्स के ऊपर इसका क्या इंपैक्ट पड़ता है, Companies Act के थ्रू इसका क्या लेना देना है, हम वो चीज समझ लेते हैं। देखो, सबसे पहले आप पूरी कहानी को समझने की कोशिश कीजिएगा। दो हज़ार सत्रह तक अगर मैं बात करूं, टिल दो हज़ार सत्रह तक एक लॉ था, वो ये लॉ था कि अगर कोई भी कंपनी या कोई भी पर्सन किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को अगर कंट्रीब्यूशन देना चाहता है, डोनेशन देना चाहता है, पैसा देना चाहता है, तो वो दे सकता है। और कंपनीज के लिए तो पहले एक लिमिट लगाई गई थी कि इतने परसेंट तक आप बोर्ड रिजोल्यूशन से दे सकते हो, इससे ऊपर आपको स्पेशल रिजोल्यूशन पे जाना पड़ेगा और पिछले कम से कम तीन साल से लिस्टेड, तीन साल से इनकॉर्पोरेटेड होना चाहिए, ऐसे करके एक कंडीशन हुआ करती थी पहले। ये दो हज़ार सत्रह तक था। वहां पर जब भी कोई भी पर्सन या कोई भी कंपनी अगर किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को कोई भी कंट्रीब्यूशन देती थी, कोई भी पैसा ट्रांसफर करती थी, तो उन्हें बताना पड़ता था कि आखिर किस पॉलिटिकल पार्टी को दिया जा रहा है, कितना अमाउंट दिया जा रहा है, ये सभी चीजें डिस्क्लोज करना जरूरी थी। तो हमारी जो रूलिंग पार्टी है बीजेपी, भारतीय जनता पार्टी, उसको लगा कि अगर कोई ऐसा पर्सन या ऐसी कोई कंपनी है जो कि किसी एक पॉलिटिकल पार्टी को कंट्रीब्यूशन देना चाहती है, पर उसे डर लग रहा है कि यार मैं अगर इस पॉलिटिकल पार्टी को कंट्रीब्यूशन दूं तो कहीं कोई दूसरी पॉलिटिकल पार्टी मेरे से नाराज ना हो जाए, क्योंकि डिस्क्लोजर पूरा दिया जा रहा है कि भैया कौन सी पार्टी को आप डोनेशन दे रहे हो, कितना दे रहे हो, ऑल that, ये सब चीजें। तो दो हज़ार सत्रह के अंदर जो भारतीय जनता पार्टी है, हमारी रूलिंग गवर्नमेंट है, वो एक लॉ लेकर आई और उन्होंने बोला कि अब अगर कोई भी पर्सन, कोई भी कंपनी किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को अगर कंट्रीब्यूशन देना चाहती है तो उसके लिए उसे वो डायरेक्टली कैश के फॉर्म में कंट्रीब्यूशन नहीं दे पाएगी। कोई भी पर्सन या कोई भी कंपनी किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को डायरेक्टली कैश के फॉर्म में कंट्रीब्यूशन नहीं दे पाए, बल्कि S B I, State Bank of India, सिर्फ और सिर्फ स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की कुछ स्पेशल, कुछ नोटिफाइड ब्रांचेस के अंदर वो पर्सन या वो कंपनी जो भी कंट्रीब्यूशन देना चाहता है, सपोज करिए आप दो लाख रुपए देना चाहते हो, तो आप एस बी आई के पास में जाओगे और एस बी आई से जाकर बोलोगे कि मैं फलानी पॉलिटिकल पार्टी को दो लाख रुपए कंट्रीब्यूट करना चाहता हूं। एस बी आई आपसे वो दो लाख रुपए लेगा और आपको उसके बदले में इलेक्ट्रोलल बॉन्ड दे देगा।
electoral bond दे दिए जाएंगे, इलेक्ट्रल बॉन्ड आपको मिल जाएंगे दो लाख रुपए के। वो इलेक्ट्रल बॉन्ड लेकर आप उस पॉलिटिकल पार्टी के पास में जाओगे और वहां पर उनको जमा करा दोगे, और वो पॉलिटिकल पार्टी पंद्रह दिन के अंदर अंदर उस बैंक की, स्टेट बैंक की फलानी पर्टिकुलर ब्रांच से अपना पैसा एनकैश करवा लेगी। अब इसके अंदर यह था कि ये जो लॉ लेकर आई भारतीय जनता पार्टी दो हज़ार सत्रह में, इसमें यह हो गया कि एक तो कोई भी पर्सन या कोई भी कंपनी पॉलिटिकल पार्टी को कैश की फॉर्म में डायरेक्टली डोनेशन नहीं देगी। उसके अलावा एस बी आई की कुछ नोटिफाइड ब्रांचेस के अंदर जाकर उतने अमाउंट का जितना कंट्रीब्यूशन करना चाहती है इलेक्ट्रल बॉन्ड परचेस कर लेगी और इलेक्ट्रल बॉन्ड दे दी जाएगा उस पार्टी को जिसको वो देना चाहती है। अब इसमें यह हो गया कि इसमें डिस्क्लोजर नहीं होगा कि कितना रुपया पर्सन ने या कंपनी ने कौन सी पॉलिटिकल पार्टी को दिया, ये डिस्क्लोज नहीं होगा। ये डिस्क्लोज नहीं किया जाएगा कि आ, किसने दिया, कितने रुपए दिए, कौन सी पॉलिटिकल पार्टी को दिए। ये दो हज़ार सत्रह के अंदर लॉ लेकर आई हमारी भारतीय जनता पार्टी और दो हज़ार अठारह से ये इफेक्ट में आ गया, लागू हो गया और तब से ये लगातार चल रहा था। लेकिन बाकी की जो पॉलिटिकल पार्टीज थी, अदर जो पॉलिटिकल पार्टीज थी, उनको ऐसा सही नहीं लगा। उन्हें ऐसा लगा कि देखिए हर कंपनी या हर पर्सन किस गवर्नमेंट को, किस पॉलिटिकल पार्टी को कंट्रीब्यूशन देगा, जो सत्ता में है, जो रूल कर रही है। आज अगर मेरी कंपनी है तो मैं उसी पॉलिटिकल पार्टी को कंट्रीब्यूशन दूंगा ना, कंट्रीब्यूशन दूंगा जिसके पास में पावर है, क्योंकि मैं उससे कुछ ना कुछ काम निकलवाऊंगा। मैं उससे बोलूंगा वो टेंडर मुझे दिलवा दो, वो लाइसेंस मुझे दे दो, मैं भी तो इन रिटर्न कुछ ना कुछ कंसिडरेशन चाहूंगा। अब जो बाकी अदर अपोजिट पार्टीज थी जो कि अपोजिशन में बैठी हुई हैं, उनको लगा कि यार ये तो ये लॉ जो है वो कहीं ना कहीं हमारी रूलिंग पार्टी बी जे पी को सपोर्ट करेगा, फेवर करेगा। तो उन्होंने अदर अपोजिशन जो पॉलिटिकल पार्टीज थी उन्होंने पिटीशन दायर कर दी और सुप्रीम कोर्ट का अब जजमेंट आया है। उन्होंने बोला है कि जी हाँ, ये इलेक्ट्रल बॉन्ड अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, असंवैधानिक है, संविधान के हिसाब से सही नहीं है, क्योंकि ये कहीं ना कहीं रूलिंग पार्टी को जरूर फेवर करते हैं, सपोर्ट करते हैं। अब क्वेश्चन ये आता है कि सर ये तो आपने इलेक्ट्रल बॉन्ड के बारे में हमको कहानी बताई, इससे कंपनीज एक्ट पे क्या अंतर पड़ता है? देखिए कंपनीज एक्ट के अंदर एक section एक सौ बयासी था और दो हज़ार सत्रह तक उसमें लिमिट दी हुई थी कि कोई भी कंपनी अगर कंट्रीब्यूशन देना चाहती है इतना परसेंट तक कंट्रीब्यूशन बोर्ड रिजोल्यूशन से दे देगी, उससे ऊपर स्पेशल रिजोल्यूशन पास करना पड़ेगा, उसको अपने बैलेंस शीट में और जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं उसमें डिस्क्लोज करना पड़ेगा किस पॉलिटिकल पार्टी को कंट्रीब्यूशन दिया और कितना दिया। लेकिन जब दो हज़ार अठारह के अंदर ये लॉ इफेक्ट में आ गया तो section एक सौ बयासी अमेंड हो गया, चेंज हो गया और अब उसमें यह आ गया कि कंपनी political contribution दे सकती है लेकिन उसे डिस्क्लोज नहीं करना पड़ेगा कि किस पॉलिटिकल पार्टी को कंट्रीब्यूशन किया गया और कितना किया गया।
और उसके अलावा ये जो कंट्रीब्यूशन है जो कि एस बी आई की स्पेशल ब्रांचेस के अंदर इलेक्ट्रल बॉन्ड परचेज करके दिया जा रहा है वो हंड्रेड परसेंट टैक्स फ्री है। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट इसके लिए मना कर रहा है, सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर है, जजमेंट है, वो मना कर रहा है कि नहीं, अब ये इलेक्ट्रल बॉन्ड का नहीं चल सकता क्योंकि ये राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट के खिलाफ है। भाई जब ये अपोजिशन पार्टी जो है उन्होंने पिटीशन फाइल करी तो सुप्रीम कोर्ट ने बीजेपी को बुलाया और उन्होंने बोला कि आप अपने पक्ष में बात रखिए, अदर जो पॉलिटिकल पार्टी है वो तो इसे हटाने की बोल रहे हैं। तो बीजेपी ने बोला कि देखिए जो जनता है उसको जानने का यह अधिकार नहीं होना चाहिए। गवर्नमेंट ने बोला कि जनता को, पब्लिक को जानने का अधिकार नहीं होना चाहिए कि किसने कितना पॉलिटिकल पार्टी को कंट्रीब्यूशन किया, किस पॉलिटिकल पार्टी को कितना कंट्रीब्यूशन किया है, किसने किया, ये जानने का अधिकार नहीं होना चाहिए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने बोला जी नहीं, ये तो राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट के खिलाफ जाता है, आर टी आई एक्ट के खिलाफ जाता है और इलेक्ट्रल बॉन्ड को असंवैधानिक, अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार दे दिया गया है। और ये कहीं ना कहीं डायरेक्टली इनडायरेक्टली जो रूलिंग पार्टी है बीजेपी उसको जरूर अफेक्ट करेगा, क्योंकि अब चुनाव आने वाले हैं, बहुत सारे लोग, बहुत सारी कंपनीज उनको कंट्रीब्यूशन देना चाहती थी। पहले इलेक्ट्रल बॉन्ड के थ्रू उनके पास में एक सोर्स था जिसमें वो अपना नाम डिस्क्लोज किए, पार्टी का नाम डिस्क्लोज किए, अमाउंट बिना डिस्क्लोज किए कंट्रीब्यूशन दे सकती थी, पर अब इसको मना कर दिया गया है। और ये और ये कहीं ना कहीं और ये कहीं ना कहीं हमारी रूलिंग पार्टी को जरूर अफेक्ट करेगा। तो ये एक नॉर्मल पॉइंट ऑफ व्यू भी है, एक नॉर्मल नॉलेज भी है, और जो बच्चे C A C S C M A के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी जरूरी है कि section one eighty two amend बहुत पहले हो गया था, ये आपको क्योंकि अब ये हॉट न्यूज बन गई है, हो सकता है एग्जाम में आ जाए, इसलिए आपको बताया जा रहा है। मिलते हैं बच्चों। अच्छा, इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि एग्जाम में आने लायक ये बात है और आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट साबित हो सकती है। मिलते हैं बच्चों हम लोग अपनी नेक्स्ट क्लास के अंदर, नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Till then thank you, take care.